हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study gloss पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 27 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। यदि लक्ष्य ना मिले तो रास्ते बदलो, क्योंकि वृक्ष अपनी पत्तियां बदलते हैं, जड़ें नहीं। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has been appointed as its brand ambassador by Puma India? Puma India ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये बनी है अनुष्का शर्मा। कैजुअल और एथलेटिक फुटवेयर के निर्माता और डिजाइनर प्यूमा ने बॉलीवुड अभिनेता और उद्यमी अनुष्का शर्मा को अपना जो ब्रांड एम्बेसडर है ये बनाया है। एसोसिएशन का उद्देश्य महिला उपभोक्ता खंड के प्रति प्यूमा की मजबूत प्रतिबद्धता को तेज करना है और अभिनेता पूरे वर्ष असंख्य गतिविधियों और ब्रांड अभियानों के माध्यम से चुनिंदा संग्रह सहित ब्रांड के जूते, परिधान और सहायक उपकरण का प्रचार करेगा। प्यूमा इंडिया ने बिजनेस में महिलाओं की भागीदारी के अपने कमिटमेंट के तहत अनुष्का को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर चुना है। विराट कोहली, के एल राहुल, करीना कपूर, युवराज सिंह, हार्डी सिद्धू के बाद अब अनुष्का भारत में प्यूमा प्रोडक्ट्स का प्रचार करेगी। टॉप ब्रांड एम्बेसडर्स की हम बात करें तो पेंटोला ने जो अपॉइंट किया है सूर्य कुमार यादव को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। फायर बोल्ट के जो ब्रांड एम्बेसडर है यह है विजय देवरकोंडा। युवराज सिंह जो है ये ब्रांड एम्बेसडर बने हैं T twenty world cup for the blind. Bandhan bank ने अपॉइंट किया है सौरव गांगुली को। ओमारा डेट्स रॉप्स ने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। Volcaro has appointed Ajay Devgan as its brand ambassador. Gulf Oil appoints Smriti Mandhana as its brand ambassador. Second number question है, which country blacklisted 16 Indian pharmacy and pharma companies? किस देश ने भारत की 16 फार्मेसी और फार्मा कंपनियों को ब्लैक लिस्ट कर दिया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये नेपाल ने कर दिया है। 20 का करेक्ट आंसर है नेपाल ने 16 भारतीय दवा कंपनियों को ब्लैकलिस्ट कर दिया है और ये प्रतिबंध अफ्रीकी देशों में खांसी के सिरप से बच्चों की हुई मौत के बाद में जो विश्व स्वास्थ्य संगठन की ओर से जारी चेतावनी के बाद में लगाया गया है। नेपाल दवा प्राधिकरण ने इस संबंध में एक सूची जारी की है। नेपाल सरकार की ओर से जारी इस लिस्ट में योग गुरु बाबा रामदेव की कंपनी दिव्य फार्मेसी भी शामिल है और ये कंपनी पतंजलि नाम के ब्रांड का उत्पाद का निर्माण करती है।
और गाम्बिया में कफ सिरप पीने के बाद में हुई छियासठ बच्चों की मौत के बाद में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने हरियाणा में निर्मित चार कफ सिरप के बारे में अलर्ट जारी किया था। दावा किया गया है कि बच्चों की मौत मेडन फार्मास्यूटिकल्स की ओर से निर्मित कफ सिरप पीने से हुई थी। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, which states Modhera Sun Temple has been included in the tentative list of UNESCO? किस राज्य को मोढेरा सूर्य मंदिर यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये है गुजरात के अंदर। गुजरात के वडनगर शहर मोढेरा में प्रतिष्ठित जो सूर्य मंदिर है, इसको संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। मोढेरा का सूर्य मंदिर मेहसाणा जिले के बेचराजी तालुका में रूपन नदी की एक सहायक नदी पुष्पावती के बाएं किनारे पर स्थित है और ये पूर्व मुखी मंदिर चमकीले पीले बलुआ पत्थरों से बना हुआ है और मंदिर के विवरण के अनुसार यह मारू गुजर स्थापत्य शैली में बनाया गया है, जिसमें मुख्य मंदिर मतलब गर्भगृह एक कक्ष होता है जिसे गढ़ मंडल कहा जाता है और एक बाहरी कक्ष अथवा सभा कक्ष, सभा मंडप या रंग मंडप इसको कहा जाता है और एक पवित्र जलाशय सूर्य कुंड जिसे अब राम कुंड जो है ये कहा जाता है, ये इसके अंदर शामिल है। गुजरात की हम बात करें तो इसकी कैपिटल है Gandhinagar. The longest line of sea coast of Gujarat तो ये है 1600 किलोमीटर। थ्री नेबरिंग स्टेट है राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। फोक डांसेज है यहाँ के डांडिया, भवाई, टिपनी, पधार और गरबा। इंडियाज फर्स्ट लिथियम जो रिफाइनरी है ये सेट हुई है गुजरात के अंदर। फोर नंबर क्वेश्चन है, what is the percentage increase in gross direct tax collection for the financial year 2022-23? वित्त वर्ष 2022 और 23 के लिए सकल प्रत्यक्ष कर संग्रह में कितने परसेंट की जो वृद्धि है ये की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये की गई है 25.90% की, 20 का करेक्ट आंसर है। वित्त मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2022 और 23 में प्रत्यक्ष करों के सकल संग्रह में 25.90% की वृद्धि दर्ज की गई है, जो कि तेरह लाख तिरसठ हजार छह सौ उनचास करोड़ रुपए है। इस समयावधि में शुद्ध प्रत्यक्ष कर संग्रह नौ लाख सैतालीस हजार नौ सौ उनसठ करोड़ रुपए दर्ज किया गया था और अग्रिम कर संग्रह पांच लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो करोड़ रुपए दर्ज किया गया है।
जिसमें बारह दशमलव तिरासी परसेंट की वृद्धि देखी गई है। चालू वित्त वर्ष के दौरान दाखिल किए गए आयकर रिटर्न में छियानवे दशमलव पाँच परसेंट की उल्लेखनीय वृद्धि दर्ज की गई है और लगभग 109 परसेंट की वृद्धि के साथ में दो लाख सत्ताईस हजार आठ सौ छियानवे करोड़ के रिफंड जारी किए गए हैं। रिफंड एडजस्ट के बाद इस वित्त वर्ष में अब तक का नेट डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन जो है ये 11.35 लाख करोड़ रुपए रहा है, जो पूरे साल के बजट टारगेट का लगभग 80 परसेंट है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, where has the India Indonesia investment and trade forum meeting been held? Bharat Indonesia निवेश और व्यापार मंच की बैठक कहां पर आयोजित की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये की गई है पोर्ट ब्लेयर के अंदर। ए इसका बीस का करेक्ट आंसर होगा। पोर्ट ब्लेयर अंडमान और निकोबार में सहयोग के नए क्षेत्रों की पहचान करने, बुनियादी ढांचा विकसित करने, पर्यटन, व्यापार और संपर्क बढ़ाने के लिए भारत इंडोनेशिया निवेश और व्यापार मंच की संयुक्त कार्यबल समिति की बैठक आयोजित की गई है और टास्क फोर्स कमेटी की ये दूसरी बैठक है। पहली बैठक 25 नवंबर 2019 को इंडोनेशियाई राजधानी जकार्ता में आयोजित की गई थी और इंडोनेशियाई प्रतिनिधियों के साथ में बैठक में अंडमान और निकोबार के उपराज्यपाल डी के जोशी, इंडोनेशिया सरकार के दक्षिण और मध्य एशियाई मामलों के निदेशक जतमिको हेरू प्रेसेत्यो ने भाग लिया है। भारत इंडोनेशिया से कोयले और कच्चे ताड़ के तेल के सबसे बड़े खरीदारों में से एक है और खनिज, रबर, लुगदी और कागज और हाइड्रोकार्बन भंडार का आयात करता है। भारत इंडोनेशिया को परिष्कृत पेट्रोलियम उत्पाद, वाणिज्यिक वाहन, दूरसंचार उपकरण, गोजातीय मांस, पशु चारा, कृषि उत्पाद, स्टील और प्लास्टिक निर्यात करता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, to which country the US will provide its flagship Patriot missile defence system? America किस देश को अपनी प्रमुख पेट्रियट मिसाइल रक्षा प्रणाली जो है ये प्रदान करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये करने वाला है यूक्रेन को। सी इसका करेक्ट आंसर है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने घोषणा की है कि वह यूक्रेन को अपना जो प्रमुख पेट्रियट मिसाइल रक्षा प्रणाली है ये प्रदान करेगा। व्हाइट हाउस ने पेट्रियट मिसाइल प्रणाली यूक्रेन को 1.85 अरब डॉलर की अतिरिक्त सहायता का हिस्सा होगी और पैकेज में सैन्य वाहन, mortar, high mobility artillery rocket system के लिए गोला बारूद और छोटे हथियार भी इसके अंदर शामिल है। ऐसे समय में की गई जब यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की दोनों देशों के बीच में सैन्य संबंधों को मजबूत करने के लिए वॉशिंगटन के दौरे पर थे।
और बाइडेन प्रशासन ने बताया है कि यूक्रेन को पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम सहित 1.85 बिलियन डॉलर की सैन्य सहायता दी जाएगी और ये सतह से सत, हवा में मार करने वाली निर्देशक मिसाइल प्रणाली है, जिसे पहली बार 1980 के दशक में तैनात किया गया था। ये विमान क्रूज मिसाइलों और कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइलों को निशाना बना सकती है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, Who has been named as the head of the low cost airline business by Air India? Air India ने कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय का प्रमुख किसे नामित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बने हैं आलोक सिंह। ए इसका करेक्ट आंसर है। टाटा समूह ने 1 जनवरी 2023 से आलोक सिंह को अपने कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय का प्रमुख नियुक्त किया है। कम लागत वाले एयरलाइन व्यवसाय में एयर एशिया इंडिया एवं एयर इंडिया एक्सप्रेस शामिल होंगे और वर्तमान में टाटा समूह चार एयरलाइन का संचालन करता है और वे है Air India, Air India Express, Air Asia India और विस्तारा है। विस्तारा सिंगापुर एयरलाइंस के टाटा के एक संयुक्त उद्यम है और 29 नवंबर 2022 को टाटा समूह ने एक सौदे के तहत एयर इंडिया के साथ विस्तारा के विलय की घोषणा की थी, जिसमें सिंगापुर एयरलाइंस को एयर इंडिया में 25.1 परसेंट हिस्सेदारी हासिल होगी और इस सौदा के बाद में एयर इंडिया देश का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय वाहक और दूसरी सबसे बड़ी घरेलू एयरलाइन बन जाएगा और ये प्रक्रिया मार्च 2024 तक पूरा होने की उम्मीद है। एयर इंडिया की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है। इसके जो founder founder of Air India है तो ये है जेआरडी टाटा और इसकी स्थापना 1932 मुंबई के अंदर जो है हुई थी। एट नंबर क्वेश्चन है, which Indian actor has been included in the British magazine's list of 50 greatest actor of all time? किस भारतीय अभिनेता को ब्रिटिश पत्रिका की 50 महानतम अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया गया है शाहरुख खान को। सी इसका करेक्ट आंसर है। शाहरुख खान एकमात्र भारतीय अभिनेता है जिन्हें एक प्रमुख ब्रिटिश पत्रिका एम्पायर के द्वारा अब तक के 50 महानतम अभिनेताओं की अंतर्राष्ट्रीय सूची में शामिल किया गया है। सत्तावन वर्षीय बॉलीवुड सुपरस्टार को एम्पायर पत्रिका की सूची में शामिल किया गया है, जिसमें Denzel Washington, Tom Hanks, Anthony Marlon Brando, Meryl Streep, Jack Nicholson जैसे और अन्य हॉलीवुड दिग्गज भी शामिल हैं। पत्रिका ने कहा है कि खान के अब तक के चार दशकों के करियर में बहुत सारे हिट फ़िल्में दिए हैं और अब उनके जो प्रशंसक है ये अरबों के अंदर है। पत्रिका ने चार फ़िल्मों के अंदर संजय लीला भंसाली के द्वारा निर्देशित देवदास, करण जौहर की माय नेम इज़ खान, कुछ कुछ होता है और आशुतोष गोवारिकर की के द्वारा निर्देशित जो फ़िल्म है स्वदेश में खान के पात्रों का विशेष रूप से उल्लेख किया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, who has been nominated for the Rising Star of the Year award? किसे Rising Star of the Year पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया गया है अंतिम पंघाल को। सी इसका करेक्ट आंसर है। भारत की स्टार महिला रेसलर अंतिम पंघाल को United World Wrestling Rising Star of the Year सम्मान के लिए नामित किया गया है। अंतिम पंघाल इस वर्ष यू ट्वेंटी रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय बनी थी। अंतिम पंघाल ने इस साल भारत के पहले अंडर ट्वेंटी वर्ल्ड चैंपियन बनकर इतिहास रच दिया था और वह तिरपन किलोग्राम वर्ग में मौजूदा जूनियर एशियन चैंपियन भी है। पंघाल के अलावा इस अवार्ड के लिए चार अन्य रेसलर को भी नामित किया गया है, जिसमें जापान की नोनोका ओजाकी, अमेरिका की अमित एलोर, स्वीडन की एमा मालमग्रेन और रोमानिया की एंड्री एना शामिल है। टेन नंबर क्वेश्चन है, YouTube has contributed ten thousand crore to the GDP of which country? YouTube ने किस देश की जीडीपी में दस हजार करोड़ रुपए का योगदान किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इंडिया को दिया है ये योगदान। ए इसका करेक्ट आंसर है। ऑनलाइन वीडियो मंच यूट्यूब से जुड़े पारिस्थितिकी तंत्र ने भारत के सकल घरेलू उत्पाद में दस हजार करोड़ रुपए का योगदान देने के साथ में लगभग 7.5 लाख पूर्णकालिक समकक्ष रोजगार को भी समर्थन जो है ये दिया है। ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स के विश्लेषण पर आधारित यूट्यूब प्रभाव रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में 4500 से अधिक यूट्यूब चैनलों के 10 लाख से अधिक ग्राहक थे और भारत में एक लाख रुपए से अधिक का सालाना राजस्व कमा रहे चैनलों की संख्या सालाना आधार पर वर्ष 2021 में 60% से अधिक बढ़ गई है। इसका आर्थिक प्रभाव प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रेरित और उत्प्रेरक प्रभाव यानी चार तरीकों से दिखाई देता है। ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स ने यूट्यूब के प्रभाव का आकलन करने के लिए 4021 यूट्यूब उपयोगकर्ताओं, 5633 सृजनकर्ताओं और 523 व्यवसायों का सर्वेक्षण किया है। और यूट्यूब ने घोषणा की है कि वह हिंदी, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, गुजराती, बंगाली और अंग्रेजी में 100 से अधिक चिकित्सा स्थितियों को कवर करने वाली विश्वसनीय सामग्री बनाने और बढ़ाने के लिए नारायण, मणिपाल, मेदांता और शाल्बी सहित और अधिक स्वास्थ्य संस्थानों के साथ में काम करने के लिए प्रयासों का विस्तार करेगा। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कौन सा देश तेरहवीं विश्व व्यापार संगठन मंत्रिपरिषद की बैठक 2024 की मेजबानी करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ये यूएई करने वाला है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, किसके द्वारा नई पुस्तक fit at any age launch की गई है? तो ये पीवी अय्यर के द्वारा लिखी गई है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बने हैं Dinesh Kumar Shukla. Fourth number question है, भारतीय नौसेना के द्वारा लॉन्च किए गए anti submarine warfare shallow watercraft project के पहले जहाज़ का नाम क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, इसका नाम है INS Arnala. Five number question है, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 में कौन सा जो पुरस्कार है ये जीता है? तो इन्होंने प्लेटिनम आइकन जीता है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने इंडियन पावर मार्केट में बिजली की आपूर्ति के लिए पीटीसी इंडिया के साथ में साझेदारी की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये किया है भूटान ने, डी इसका करेक्ट आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, किस संस्था ने कोयला 2022 विश्लेषण और 2025 तक का पूर्वानुमान शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? तो ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा की गई है। एट नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने शांति सैनिकों के खिलाफ अपराधों के लिए जवाबदेही को बढ़ावा देने के लिए ग्रुप ऑफ़ फ्रेंड्स लॉन्च किया है? तो ये इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, यूएनएससी ने किस देश पर अब तक का पहला प्रस्ताव अपनाया है? तो ये म्यांमार का अपनाया है, ए इसका करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी ऑफ़ नॉलेज के निर्माण के लिए किस राज्य सरकार ने ऑस्टिन यूनिवर्सिटी के साथ में समझौता किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है, ये उत्तर प्रदेश ने किया है, बीस का करेक्ट आंसर होगा। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। इसरो किसके लिए स्थानिक डेटा इंफ्रास्ट्रक्चर जियो पोर्टल का विकास करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर है लद्दाख, इसका करेक्ट आंसर होगा, ए इसका करेक्ट आंसर है। और यह है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। फोर्ब्स के द्वारा जारी दुनिया की हंड्रेड सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में निर्मला सीतारमन कौन से स्थान पर रही है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और यहाँ की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। I hope आपको सेशन पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में।